हेलो फ्रेंट्स मैं हुआ से रोज मेरे किचन में आपका स्वागत है तो फ्रेंट्स आज आपके लिए लेकिया हैं बिना पालर के गए हुए अपनी स्किन हुए फेसियल वो भी बहुत ज्यादा ग्लोव चमक जो भी चाइनिस लोग लगाते हैं और रेमेडी चाइनिस की जो स्किन होती है उन लोगों की बहुत ज़्यादा कच्ची स्किन होती है बहुत ज़्यादा गोरी होती है बहुत सोब्ट होती है तो आज आपके लिए हम वैसी ही रेमेडी लेके आएं वो भी बिना खर्चे में और बहुत ज़्यादा गोरा बनाने वाली तो फ्रेंट्स चैन रेड कलर का टमाटर टमाटर आपको इस तरीकी का लेना है कि बिल्कुल पका हुआ होना चाहिए टमाटर और बिल्कुल रेड कलर का होना चाहिए तो फ्रेंट्स यहां पर देख सकते मैंने बिल्कुल रेड कलर का टमाटर लिया है तो अब इसका जो भी जो ये रस है वो हम निकाल लेते हैं क्योंकि जो रस होता है ना वो ही हमारी इसकिन के लिए बहुत अच्छा होता है तो सिरप इसका जो रस होता है वो ही अंदर का निकालना है हमें क्योंकि जब भी आपको लेना है तो पका हुआ टमाटरी ही यूज में करें लेना है तो कि यहां पे मैंने देख सकते इतना रस निकाल लिया है कि तो बेख सकते हैं चुर् टमाटर का मैंने लिया था पूरी तरीके से बिचक चुका यह निकल चुका और जुद भी तो हमें पूरा जो इंदर का हिस्सा था वो मैंने पूरा निकाल लिया है ले लिया है अब इससे भी आप इसको भी लगा सकते हैं मैंसे चाहे तो यहाँ पर मैंने पूरा रसिस का निकाल करके इसमें डाल दिया है तो फ्रेंट इसको क्या करना है हमें अच्छी तरीके से मिला लेना है तो इसी टाइप से हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है तो फ्रेंट्स यहां पर देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से इसको मिला लिया है क्योंकि इसका जो रस होता है न बहुत ज़्यादा अच्छा होता है मैंने इसमें थोड़ी सी चीनी भी डाल दी थी ताकि चीनी से हमारी जिसकीन की गंदकी होती है न बहुत इसपीड से खतम हो जाती यहां पर मैंने लिया है थोड़ी सी हल्दी तो हल्दी को भी डाल करके अच्छे से मिला लेते हैं तो सबी चीजों को इस तरीके से मैंने मिला लिया है देख सकते हैं फuste करें चीनी की छोटी छोटे दाने देख रहे हैं तो अच्छे से जब हम मिक्स करते रहेएंगे तो पिग जाएगी चीनी को पिगल ने में बहुत टायम लगता है तो फ्रेंट्स इस तरीके से देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से इसको मिला लिया है यहां पे मैंने थोड़ा सा लिया है कोफी पाउडर कोफी पाउडर से हमारे स्किन की गंद की कालापन दूर होता है आँकों की नीचे जो काले गहरे हो जाते हैं वो बहुती स्पीड से इसे खतम हो जाते हैं और बहुती अच्छा काम करती हैं हमारी स्कीन के लिए तो फ्रेंट्स इस तरीके से देख सकते हैं सभी चीजों को हम मिला लिये हैं तो इसी परकार से मैंने सभी चीजों को मिलाया है देख सकते हैं सबी चीज़ अच्छे से मिक्स हो चुकी है जो मैंने को भी पाउड लिया था वो भी अच्छे से मिक्स हो चुका है इसके अंदर तो friends अब हमें क्या करना है ब्रेस की help से इसको mix करना है और फिरा में लगाना है तो दोस्तों आपको चैरे पे भी लगाना है पीछे गर्दन पे लगाना है, हाथों पेरों पे लगाना है, तो इस तरीके से हम इसको लगाएंगे, और इसको लगाने के बाद, लगाने के कई मिनट बाद में धोना है हाथ को जैसे आठ से दस मिनट का टाइम के लिए तो लगान के रखना ही है हमें, ताकि ये थोड़ा सा result भी अच्छा दिखाए और सूक भी जाए और हमारी body के अंदर भी जाए जो इसका रस है ताकि उसी से हमें अच्छा फाइदा मिलेगा जो भी skin की गंदकी है कालापन है वो इसी तरीके से दूर होता रहेगा दूर हो जाएगा एक बार में ही और हमारी skin बहुत ज़्यादा glow करेगी तो friends यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से brush की help से लगा लिया है तो इसी परकार से हमें लगाना है तो friends हाथ की help से हमें अच्छी तरीके से मालिस करनी है मसाज करनी है तो यहाँ पर देख सकते हैं friends मैं अच्छी तरीके से लगा ली हूँ और अब इसको हमें दोना है वोस करना है तो result आपके सामने मैंने साबन से भी नहीं दोया है सिरप मैंने वैसे पानी से ही normal पानी से ही धोया है अभी एक बार में आपके हाथों पितनी चमा कितना glow आएगा ने कि खुद भी देख के एरान रह जाएंगे पूरी गंद की खतम हो जाएगी और यह बहुत अच्छा वेनिफिट मिलेगा तो आज पे लिए इतना है